Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र हैं, इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को चलाते हैं, तो आपको पता होगा कि इंस्टाग्राम के नए नए अपडेट्स आ रहे हैं और इंस्टाग्राम का एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है जो blue tick को लेकर है। अब आपके प्रोफाइल के ऊपर आपने देखा भी होगा कि इंस्टाग्राम के जो आपका अकाउंट है उसके ऊपर एक नोटिफिकेशन आया होगा जिसमें आपको ये बोल रहा है कि अब आप blue tick ले सकते हैं। blue tick लेने के लिए इस पर क्लिक करें, ठीक है, वेरीफाइड, या फिर आपको ऑप्शन भी मिला होगा Meta verified का, जिस पे क्लिक करके आप छः सौ निन्यानवे रुपये दे के आप blue tick ले सकते हैं। और आप काफ़ी ज़्यादा खुश हो गए होंगे कि अब आपको छः सौ निन्यानवे रुपये देने हैं और आपके इंस्टाग्राम पे भी वेरीफाइड का जो blue tick है वो लग जाएगा। लेकिन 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 यहाँ पे आपको Instagram Blue Tick लेने से पहले इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको ये blue tick लेना भी चाहिए या नहीं, आपको छः सौ निन्यानवे रुपये देने से कोई फ़ायदा होगा भी या नहीं। इसलिए इस वीडियो को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अभी तक ये तो पता ही है कि इंस्टाग्राम पर ये blue tick या वेरिफिकेशन बैच उसी प्रोफाइल को मिलता था, या तो वो कोई बड़ी पर्सनैलिटी होती थी, या फिर कोई एक्टर होता था, कोई हीरोइन होती थी, या फिर कोई बड़ा आर्टिस्ट होता था उसका चैनल, या फिर बहुत ज़्यादा जिसने मेहनत की उसका चैनल बहुत ज़्यादा ग्रो हुआ हो, उस पर मिलियंस में फॉलोअर्स चले गए हों या लाखों में चले गए हों, तो उस चैनल को इंस्टाग्राम की तरफ से ये वेरिफिकेशन blue tick मिलता था। और जिसका एक मीनिंग होता था कि इसको ये blue tick मिला हुआ है, तो आप भी उस पर आंख बंद करके विश्वास कर लेते थे। जैसे मान लीजिए कि आपने यूट्यूबर देखे होंगे, बड़े-बड़े यूट्यूबर के नाम से फेक आईडीज़ भी इंस्टाग्राम पर बनी होती हैं जो आपको ठग लेते हैं उनके नाम से। लेकिन जब आप एक वेरिफिकेशन बैच लगा हुआ देखते थे किसी प्रोफाइल के आगे, तो आपको लगता था कि ये एक रियल बंदा है, इससे हम चैट कर सकते हैं, तो ये रियल ही हमें रिप्लाई आएगा, यहाँ से कोई फेक रिप्लाई नहीं होगा, हमारे साथ कोई भी धोखा नहीं होगा, क्योंकि इसको वेरीफाइड चेक मिला हुआ है। एक ऑथेंटिसिटी होती थी उसकी अपनी कि इसको वेरिफिकेशन मिला हुआ है इंस्टाग्राम की तरफ से, ये एक रियल प्रोफाइल है। लेकिन अब जो ये अपडेट आया है जिसमें छः सौ निन्यानवे रुपये अगर आप दे के अपने इंस्टाग्राम का जो blue tick है वो आप ख़रीद लेंगे, तो उसकी वैल्यू जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, वो ऑथेंटिसिटी उसकी बिल्कुल समाप्त हो जाएगी, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं रहेगी। क्योंकि हर कोई अगर जिसके पास भी छः सौ निन्यानवे रुपये होंगे वो छः सौ निन्यानवे रुपये भर कर अपने इंस्टाग्राम पर जो भी है blue tick ले लेगा, चाहे उसकी प्रोफाइल पे दस फॉलोवर हैं, सौ फॉलोवर हैं, हज़ार फॉलोवर हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई क्राइटेरिया इंस्टाग्राम ने यहाँ पे डिसाइड नहीं किया है कि इतने से ऊपर पे ही ये मिलेगा। उसने हर प्रोफाइल को, हर यूज़र को इस तरीके का ये जो blue tick है वो ले सकता है। बस आपके पास छः सौ निन्यानवे रुपये होने चाहिए। तो हर कोई अगर ये blue tick ले लेगा तो उसकी ऑथेंटिसिटी बिल्कुल समाप्त हो जाएगी, कोई वैल्यू ही नहीं रहेगी। तो, तो जो फेक आईडीज़ वाले हैं वो भी इस blue tick को ले लेंगे, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ आपका पैसे दे के blue tick लेने का? आपको कोई भी फ़ायदा होगा ही नहीं आपकी प्रोफाइल पे जब आप ग्रो ही नहीं है, आपके सौ फॉलोअर हैं, पचास फॉलोअर है, कोई आपकी पोस्ट को देख ही नहीं रहा, तो आपका blue tick लगा के आप क्या करेंगे? तो मेरा सजेशन ये है कि आप छः सौ निन्यानवे रुपये अपने वेस्ट ना करें, इन चक्करों में ना पड़ें, अपने इंस्टाग्राम को रियल तरीके से आप बूस्ट करें, पहले उसको अच्छे से ग्रो करें अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को, जो भी आप पेज बना रखा है आपने, जो भी है उसको इंस्टाग्राम को अपने को ग्रो करें आप, उसके बाद आप जाके blue tick लें जब आपका अच्छा खासा ऑडियंस हो जाए आपके पास, अच्छे खासे आपके सब्सक्राइबर्स हो जाएं, उसके बाद आप blue tick लें। उससे पहले बिल्कुल भी इन चक्करों में ना पड़ें। उम्मीद करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको ये blue tick लेना चाहिए या नहीं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, आपके माइंड में कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और साथ में मुझे ये भी बताएं कि आपको ये अपडेट अच्छा लगा या बुरा, या इससे आपको कोई फ़ायदा होगा या नुकसान, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.